नेक्स्ट अब हम डिस्कस करते हैं Riemann Sum के बारे में। इससे पहले भी मैं इस टॉपिक पे एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, पहला क्वेश्चन है limit n tends to infinity n by n square plus one square plus n n n by n square plus two square and so on. इस तरीके से हमारी जो सीरीज़ है वो चल रही है। आप पहले टर्म में देखो वन स्क्वायर है, then to square है, तो इसी तरीके से हम लास्ट वाले टर्म में चेंजमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा था टू एन, तो हम लिख सकते हैं n plus n, n plus n two n बन जाएगा। बट अगर पैटर्न को फॉलो करें तो एन स्क्वायर चल रहा है यहाँ पे हर जगह, तो इस इस वजह से हमें यहाँ पर एन स्क्वायर करना होगा। और हम एक काम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये वन स्क्वायर है, टू स्क्वायर है, तो सेकेंड वाले टर्म में भी हमें एन स्क्वायर करना है, ठीक है। तो n square plus n square ये बन जाएगा हमारा two n square. But starting में क्वेश्चन पे यहाँ पे two one by two n था, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस वन की जगह पर एन लिख सकते हैं, सो that N से एन कैंसिल हो जाएगा और वन बाई टू एन वाली टर्म आ जाएगी। मैं फिर से इस चीज़ को रिपीट करती हूँ, जो ओरिजिनली हमारा क्वेश्चन था वो ये था वन बाई टू एन। तो हमने क्या किया, इस टर्म की जगह पर हमने लिख दिया just in order to follow this pattern, तो ये हो जाएगा वन बाई वन की जगह पे हमने लिख दिया एन, ये हो गया n square plus n square. तो अगेन ये हो जाएगा n by two n square, n से n cancel, one by two n आ गया, ठीक है। वापस से वही ओरिजिनल फॉर्म आ गई। तो ये हमने चेंजमेंट की है। नाउ मैं इस वन बाई टू एन की जगह पर n by n square plus n square लिख रही हूँ। तो हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि हम Riemann Sum की बात कर रहे हैं। So I can write this first question we are solving, limit n tends to infinity, summation हमने लगा दिया, and this summation is running from r is equals to one to n, क्योंकि एन टर्म्स हैं, और इसको हमने लिख दिया n by n square plus r square, क्योंकि यहाँ पर ये जो आर है इसकी वैल्यू चेंज हो रही है, एक बार वन है, फिर टू है, फिर लास्ट में एन जा रहा है, ठीक है। तो समेशन जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे वापस से आपको यही मिल जाएगा, समेशन यहाँ पर रन कर रहा है from one to n. Now अब हम इसमें फिर से चेंजमेंट ये कर रहे हैं कि हमने इसमें से एन कॉमन लिया, तो ये हो जाएगा, कैंसिल आउट कर रहे हैं हम, इसमें से एन स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा डिनोमिनेटर में एन स्क्वायर कॉमन लिया, so this will be one plus r square and n square, और ऊपर एन है तो एक एन यहाँ पे हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं, तो एन स्क्वायर जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा और ऊपर बच जाएगा वन बाई एन, ठीक है। तो इसकी जगह पर मैं क्लियरली लिख देती हूँ थोड़ा सा। हमने क्या किया, न्यूमरेटर में एन मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, और यहाँ पर एन स्क्वायर कॉमन ले लिया, तो ये हो गया r square by n square. N square cancel हो गया, ऊपर वन बाय एन बच गया। ठीक है, तो ये जो समीशन है हम इसको कैसे लिख सकते हैं, limit n tends to infinity summation r is equals to one to n one by n by one plus r square by n square. अब यहाँ पर हमें करनी है सब्स्टिट्यूशन, और वो कैसे होगी, हमें पुट करना है r by n is equals to x, इसकी जगह पर आर बाय एन की जगह पर हम एक्स पुट करेंगे एंड वन बाय एन की जगह पे we will put d x. इसको लिखने पर जो इंटीग्रल है वो किस तरीके से चेंज हो जाएगा, वन बाय एन की जगह पर आ जाएगा d x and this will be one plus x, क्योंकि ये स्क्वायर है तो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। नाउ अब क्योंकि हमने सब्सटीट्यूशन किया है तो जो लिमिट आएगी, इस इंटीग्रल की जो लिमिट आएगी वो चेंज हो जाएगी इसके अकॉर्डिंगली। तो हम लिमिट को कैसे चेंज करेंगे, जब आर की वैल्यू, क्योंकि समीशन कहाँ से समीशन जो है वो रन हो रहा है from n one is equals to n, तो हम वही पुट करके चेक करेंगे। जब हम आर की वैल्यू वन ले रहे हैं तो इस सब्सटीट्यूशन के अकॉर्डिंगली ये हो जाएगा one by x, one by n is equals to x, पहली लिमिट जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं एक्स की, क्योंकि हमारा इंटीग्रल एक्स की फॉर्म में हो चुका है। Now when n tends to infinity this will tends to zero, तो पहली जो लिमिट आ गई वो आ गई यहाँ पर ज़ीरो। अब इसी सब्सटीट्यूशन में हम आर की जगह पे एन पुट करेंगे तो ये हो जाएगा n by n is equals to x, मतलब कि जो एक्स की हमारी जो दूसरी लिमिट है वो हमें यहाँ से मिल जाएगी। एन से एन कैंसिल तो वन आ गया, इसकी अपर लिमिट हो गई वन। ये तो बहुत बेसिक सी चीज़ है कि जब भी हम सब्सटीट्यूशन करते हैं तो लिमिट किस तरीके से चेंज होती है, जो हमने सब्सटीट्यूशन पुट किया होता है। तो वहीं से हमने इसकी लिमिट की वैल्यूज़ कैलकुलेट की हैं और इसका इंटीग्रल क्या होता है, one by one plus x square का इंटीग्रल होता है टैन इनवर्स एक्स। इस पर लिमिट लगा देंगे हम from zero to one, so upper limit minus lower limit will be tan inverse one minus tan inverse zero. Tan inverse one this is pi by four minus zero, answer आ गया पाई बाई फोर। और फर्स्ट क्वेश्चन में हमें यही प्रूफ करना था कि इसका सम आना चाहिए pi by four. Now next question है सेम, हम जैसे हमने पहले क्वेश्चन में, पहले वाले क्वेश्चन में किया वही सेम पैटर्न फॉलो करेंगे। जैसे कि सेकंड टर्म को देखें तो यहाँ पर एन स्क्वायर लिखा हुआ है, तो पहले वाले में हम क्या चेंजमेंट कर सकते हैं, एन स्क्वायर इसको भी कर देते हैं, बट क्योंकि वन बाई एन ही बनना चाहिए लास्ट में तो इसको एन क्यूब कर देते हैं। आप अगर आप कैंसिल करोगे तो फिर से आपको वन बाई एन मिल जाएगा। सेकेंड टर्म As it is n plus one का क्यूब, और आप देखो ऊपर न्यूमरेटर में स्क्वायर चल रहा है, डिनोमिनेटर में क्यूब चल रहा है। इसी चीज़ को यहाँ पे फॉलो करते हैं, यहाँ पर एन स्क्वायर हो जाएगा, एट एन बनाना है यहाँ पर, तो हम कैसे लिख सकते हैं एन प्लस एन और इसका क्यूब, इसका क्यूब करेंगे तो ये हो जाएगा two n cube which is eight n cube, और ऊपर एन स्क्वायर तो लिख ही रखा है हमने, तो ये कैंसिल उठ के वन कैंसिल होकर वन बाई एट एन बन जाएगा वापस से, ठीक है। तो जो पैटर्न है वो फॉलो होना चाहिए, और आप कैंसिल आउट करो तो वही आपके पास ओरिजिनल फॉर्म आ जाए। तो ये चेंजमेंट करने के बाद आ गया, लिमिट लग गई n tends to infinity. Now इसमें हम सबमिशन रन कराएंगे तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, limit n is tending towards infinity summation r is equals to one to n. अब इसकी फॉर्म कैसे होगी, एन स्क्वायर, चेंज कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर अगर आप देखो तो एन प्लस ज़ीरो का क्यूब है, एन प्लस वन का क्यूब है, एन प्लस एन का क्यूब है, तो ये हो जाएगा एन प्लस आर का होल क्यूब। अब जैसे कि हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था वही सेम चीज़ यहाँ पर करते हैं, एन क्यूब कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर, क्योंकि एन क्यूब यहाँ पर नहीं है तो एन से मल्टीप्लाई किया, एन से डिवाइड कर देंगे by n cube one plus r n का होल क्यूब, एन क्यूब से एन क्यूब कैंसिल, ऊपर वन बाई एन बन जाएगा। We can write summation limit summation one by n one plus r by n का होल क्यूब। जो लास्ट केस में हमने सब्सटीट्यूशन पुट की थी वही सब्सटीट्यूशन यहाँ पर भी हम पुट करेंगे, तो ये हो जाएगा आर बाई एन की जगह पर हमने हमें पुट करना है x and one by n की जगह पर हमें पुट करना है डी एक्स। लिमिट वैसे ही हम फाइंड करेंगे तो ज़ीरो टू वन लिमिट आ जाएगी, जैसे कि हमने लास्ट वाले क्वेश्चन में पुट किया था। तो इंटीग्रल हमारा चेंज हो गया फ्रॉम ज़ीरो टू वन, ये हो जाएगा d x one by x का होल क्यूब। इसका इंटीग्रेशन कर देंगे, so we will get one plus one plus x, ये हो जाएगा minus two by minus two. आप उसको ऊपर शिफ्ट करोगे तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो प्लस वन और divided by minus minus three plus one हो जाएगा। लिमिट लग गई ज़ीरो टू वन और इसको सॉल्व करेंगे we will get minus half into one by four plus one by two which is three by eight. और यही हमें प्रूव करना था सेकेंड क्वेश्चन में। सो आई होप आपको दोनों क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। इनकेस कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.